एक कार खाना 44,000 के एक प्रकार के कच्चे माल को प्रतिवर्ष काम मिलाता है आदेश्वे दिया है और धारम वे औसद संचिती का 20 प्रतिशत प्रतिवर्ष है अब देखो इसमें कहीं पे भी इन्वेंटरी कॉस्ट नहीं दिख रहा है कहीं पे दिया है यूनिट पर चेश प कारिंग काच्ट होगी जा फिर जो होल्डिंग कोस्त होगी की अगर परस CHANट दिया है और उनिट का रेट नहीं दिया है तो हम क्या करेंगे डार्ड ट्वेंटी परस हेंट परसेंचmag पॉइंट में लेंगे तो वह वैल्यू हो जाएगी पॉइंटू जीरो तो पॉइंटू देखो यह दिया नहीं है कहीं तो इसके 20 परसेंट है तो पॉइंटू अगर पर यूनिट कोज दिया होता है तब उसका निकाल देखो क्या निकाले मिले हैं find the economic order quantity, EOQ निकालो इसका जल्दी से सब EOQ निकालो क्या निकाले EOQ बताओ 2 इंटू R इंटू CO अपॉन CH क्या है इसे मैं मैं इसका पूरे EOQ आ रहा है 4 4 7 2 4 4 7 2 कोई और है जिसका सेम आया हुए है यस मैं आया है सबका देखो 2 इंटू R इंटू CO अपॉन CH अगर करती हुए सही है एंटू अगर किसी का आया है तो देखो R क्या है इसमें 40,000 है CO है इसमें 50 और CH है इसमें 0.20 वैल्यू पूट करना है इसमें आइंसर आएगा आप लोगों का डबल 4 7 2 रूपीज में है क्योंकि जो यह योनित में नहीं डबल 4 7 2 आप ये देखो जो यह कार खाना था यह 40,000 रूपय का बतारहीं यूनिक्स नहीं है कि 40,000 का माल चाहिए यह 40,000 यूनिक्स चाहिए इसमें क्या लेका है कि 40,000 रुपए का कच्छा माल चाहिए मतलब 40,000 रुपीज का क्या चाहिए इसको रॉ माटेरियल चाहिए तो जो यो क्यू आया है डबल 470 यह भी रुपीज में आया है कि इतने क्वांटिटी मलब 4472 रुपीज का ओर देंगे यह आया समझ में ध्यान देना है जो एन्वल डिमांड होगी आप लोगों की उसमें जो भी यूनिट रहेगा उसी यूनिट से आपको सॉल्व करना है यह हो गया एकनॉमिक ओडर कॉंट्री अब भी देखो यह कोशन ऐसे लिए ही सिलेक्टिट था इफ दा कंपनी फॉलोओस द यो क्यू पॉलिसी यह मानकर कि कंपनी यो यह यह बता रहा है डेज में बता रहे है याद रखना अगर देज में बता रहा है अभी प्राप्तिकाल नौ दिन है इसका मदब रिप्लैनिश्मेंट टाइम नेक्स देखो safety stock कितने का दिया है 300 का दिया क्या calculate करना है re-ordering point, maximum inventory और average inventory तो सबसे पहले निकालो आप लोग re-ordering point लिखो formula लिखो re-ordering point का पुना आदेश स्तर re-ordering point का formula लिखो re-ordering point का formula है लिखो safety stock plus bracket में दो requirement per day plus replenishment time replenishment टाइम देख लिखा आप लोगों ने replenishment टाइम देख लिखा आप लोगों ने replenishment time को in days में कर देना replenishment time in days कर दो replenishment time in days में आएगा यह क्योंकि days में दिया है यह देखो 360 days में दिया है nine days अब देखो safety stock पर आएंगे यहां पर question में देखो यह देखो safety stock question में दिया है 300 में मूल्य की होती है सुरक्षा संचिती safety stock कितना दिया है 300 दिया है फिर plus करो bracket में लो requirement per day एक दिन का कितना requirement होगा देखो तो 40,000 साल भर का है तो अगर एक दिन का requirement चाहिए तो मैं इसको divide कर दूंगी साल में कितने दिन काम हो रहा है 360 दिन अगर यह 360 डेज भी नहीं लिखा होता तो हम 365 लेते हैं क्योंकि साल में 300 पैसेट दिन होते हैं 40,000 को divide करोगे 360 से अब देखो replenishment time into days करो 40,000 को divide करो 360 से कितना आएगा बताओ मैं 111.11 आ रहा है इंटु करो 9 से इंटु किया 9 से नाइन पॉइंट यस मैं तो उसको round figure 1000 लोग है यह plus को इंटु करो ना यह plus जो लिखाने हैं अब में इसको इंटु कर लो वो गलट टाइप हो गया यह requirement per day के बाद यह into मैं यह मिस्प्रिंट हो गया तो यहां पर करो इसको आया जब का 1000 यह सर्व माइक म्यूट करो बेटा किसका माइक on है म्यूट करो यह देखो तो यह answer हो गया तुम लोगों का total करो कितना है 300 300 प्लस 1000 हो जाएगा यह हो गया 1300 रुपीज रियोर्डरिंग पॉइंट यहां तो clear है next देखो क्या निकालने है रियोर्डरिंग पॉइंट के वाँ maximum inventory formula लगाओ maximum inventory का safety stock प्लस EOQ safety stock क्या होता है formula वैसे maximum inventory का बताओ safety stock प्लस EOQ लेंगे हम maximum inventory का formula safety stock कितना निकला 300 दिया हुआ है EOQ है आप लोगों का 44472 EOQ safety stock low 300 प्लस EOQ कितना है डबल 44772 EOQ तो answer आएगा 4772 EOQ रूपीज फिर maximum inventory के बाद क्या निकालना है पायदा उसको भी note कर ले ना चलो average inventory का formula क्या होगा देखो safety stock plus maximum inventory के लेफ़े ले लेफ़ेचा ले ले लेफ़े लेफ़े लेफे लेफ़ेश्गपुप। तो safety stock देखो कितना है अपना 300 plus maximum inventory है अपना 4772 divide करेंगे इसको upon किसे 2 से करेंगे 2536 अब आगया? हाँ सही है 2536 अपन करेंगे 2 से तो यहाँ answer आजाएगा 2536 rupees में, सब कुछ rupees में यह वाला यह वेका किसी को डाउट किसी भी फॉर्मुले में मैं में एक बर हिंदी में बताओ ना फॉर्मूला को इंग्लिश में लिखना पड़ेगा फॉर्मूला दू एक्जाम में कैसे करोगी फिर? हिंदी में लिखोगी? हिंदी में लिखना है तो देखो सेफ्टी स्टॉक को लिखो सुरक्षा संचिती है न? लिखते जाओ अगर हिंदी में लिखना है एक्जाम में तो कोई इश्यू नहीं है चलो लिखते जाओ सेफ्टी स्टॉक को क्या लिखोगी? सुरक्षा संचिती फिर ये जो रिक्वायर्मेंट पर डे लिखा है यहां पर यहां पर रिक्वायर्मेंट पर डे लिखाँ सेफ्टी स्टॉक का सुरक्षा संचिती रिक्वायर्मेंट पर डे का लिखा हूँ आवशक्ता प्रती दिन मदब एक दिन का किनी आवशक्ता रहेगी? प्रती दिन आवशक्ता इसको लिखना? इंटू का साइन देना फिर क्या लिखा है? रिप्लैनिश्मेंट टाइम यहां लिखो हूँ हिंदी में दिया है replenishment time को क्या बोलते हैं अभी प्राप्ति काल यह अभी प्राप्ति काल लिख लिया कि हमने हो गया और किसी का बताना है हिंदी में यह देखो फिर जैसे maximum inventory है तो उसमें safety stock पर लेकोगी सुरक्षा प्लस कि हैं बता किती क्लासद्त हो गएं बोलो थे यह अभुको मिट्र मिट्रा आदेश मात्रा अदेश मात्रा भलते ह। देखो वह डेओ रिए और लेवल का सेम कॉमना डला मैक्जिमम कंजम्शें इंतर मैक्जिमम में लिट टाइंडेंगं पूचा है मिनिमम लेवल का फॉर्मुला लगाऊ रिओर लेवल माइनस क्या है फॉर्मुला याद नहीं है आप लोगों को रिओर लेवल में माइनस करना है ब्रैकेट पे लो नॉर्मल कंजम्शन इंटु अवरेज लिट ताइम नॉर्मल कंजम्शन इंटु अवरेज रिओर पीरिड तो देखो रिओर लेवल कितना निकला था एका ए और बी का निकालेंगे दो पार्ट्स में इसको डिवाइट करेंगे पिर वेका करिंगे लेविल में माइनस करना है तो रिओर लेवल एका कितना निकला था ऐ कितना निकला जिणauen नॉर्मल कंजम्शन देख हो यह नॉर्मल यूसिज सबसे उपर सामान हूर ने अप्योग दिया है तो फिफ्टी इंटु करेंगे किस से average reorder period क्या होगा average reorder यह देखो यह 4 है यह 6 तो 4 और 6 को plus करो divide करो 2 से तो average कितना आएगा 5 same नीचे देखो reorder कितना आया इसमें 300 आया minus क्या bracket मिलिया normal consumption फिर से 50 same into करेंगे कितना आएगा देखो 4 और 2 कितना होता है 2 minimum 4 maximum 2 और 4 6 6 को divide करेंगे 2 से तो आएगा 3 किसी को doubt है इसमें तो 300 minus 150 करेंगे तो आएगा 150 और यह 450 में से minus करेंगे 250 तो आएगा 200 यह दोनों value आएं किसमें योनिट्स में किसी को doubt है यहां तक minimum level reorder level फिर सेम निकालो किसी को doubt है no man clear है next maximum level का formula लगाओ जल्दी से maximum level फिर निकालो a निकालो अलग से फिर b का calculate करो अलग से किसी का आया maximum level क्या आप लोगो ने reorder level minus maximum level में क्या लिखते हैं आप लोग reorder level को plus करते हैं आप किसे reorder quantity से minus minimum usage into minimum reorder period बताओ किसका answer आया maximum level का फिर इसके बाद निकालना अप लोग average stock level average stock level ये इसके आगे से हम next class में continue करेंगे अभी first और second तक रहने देते हैं maximum और average stock level अपर next class में discuss करेंगे